स्वागत है आपका छत्तीसगढ़ कौशल्या भूमि में, मैं हूं आपके साथ। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने भगवान बिरसा मुंडा की जयंती के अवसर पर पंद्रह नवंबर को छत्तीसगढ़ के हर जिले में जनजातीय गौरव दिवस मनाने की घोषणा की है। इस साल बिरसा मुंडा की एक सौ पचासवीं जयंती है और छत्तीसगढ़ में भी इसे भव्य रूप से मनाया जाएगा। मुख्यमंत्री साय ने राजधानी रायपुर के न्यू सर्किट हाउस में जनजातीय समाज का गौरवशाली अतीत, ऐतिहासिक, सामाजिक एवं आध्यात्मिक योगदान विषय पर आयोजित एक दिवसीय कार्यशाला को संबोधित कर रहे थे और कार्यक्रम की अध्यक्षता वन मंत्री केदार कश्यप ने की। विधायक भैयालाल रजवाड़े विशेष अतिथि के रूप में कार्यक्रम में उपस्थित थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि जनजातीय समाज का गौरवशाली इतिहास रहा है। यह सोचकर गर्व होता है कि अनेक महान स्वतंत्रता सेनानियों का जन्म जनजातीय समाज में हुआ। अपने देश के लिए संघर्ष करने की परंपरा जनजातीय समाज में प्रारंभ से रही है।
शिक्षा विभाग द्वारा यहाँ पर जनजातीय समाज का जो गौरवशाली इतिहास रहा है उस पर एक दिन का एक कार्यशाला आयोजित है, जिसमें हमारे विश्वविद्यालय के कुलपतिगण पधारे हैं, उच्च उच्च शिक्षा विभाग के अधिकारीगण हैं और अखिल भारतीय वनवासी कल्याण आश्रम जो पूरे देश में वनवासियों के विकास के लिए काम करने वाली संस्था है, जिसका केंद्रीय कार्यालय जहां से मैं आता हूं, जिस जिले से जशपुर, वहां पर है। तो कल्याण आश्रम के भी पदाधिकारी हैं और दिन भर ये कार्यशाला चलने वाला है। और पंद्रह नवंबर जो भगवान बिरसा मुंडा की जयंती है, जिसको हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जनजातीय गौरव दिवस के रूप में घोषित किया है और हम लोग भव्य तरीके से जनजातीय गौरव दिवस को मनाने वाले हैं और हर जिले में भी जनजातीय गौरव दिवस को मनाएंगे।
और सीएम साय ने कांग्रेस की न्याय यात्रा पर जमकर निशाना साधा है और साथ ही उन्होंने बड़ा बयान भी दिया है और कहा कि कांग्रेस को न्याय यात्रा नहीं, क्षमा यात्रा निकालनी चाहिए। तो मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने कांग्रेस की न्याय यात्रा पर जमकर हमला बोला है और कहा कि कांग्रेस को क्षमा यात्रा निकालनी चाहिए। तो ये सीएम साय की ओर से बयान। तो कांग्रेस की न्याय यात्रा पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने जमकर हमला बोला है और कहा कि कांग्रेस को न्याय यात्रा नहीं बल्कि क्षमा यात्रा निकालनी चाहिए।
प्रदेश के अलग अलग जगहों पर कांग्रेस की ओर से न्याय यात्रा निकाले जा रहे हैं और राज्य की कानून व्यवस्था को लेकर सरकार के खिलाफ न्याय यात्रा कांग्रेस की ओर से। वहीं अब इस पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने अपनी प्रतिक्रिया दी है और कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस को क्षमा यात्रा निकालनी चाहिए। रायपुर से ये जानकारी सामने आ रही है। सीएम साय ने कांग्रेस की न्याय यात्रा पर हमला बोलते हुए कहा कि कांग्रेस को क्षमा यात्रा निकालनी चाहिए। बताते चले, पिछले काफी समय से कांग्रेस राज्य में कानून व्यवस्था को लेकर सरकार पर हमलावर रही है और इसी को लेकर अलग अलग जगहों पर न्याय यात्रा निकाली जा रही है, जिसके बाद अब सीएम साय की ओर से ये बड़ा बयान। सीएम विष्णुदेव साय ने ये बड़ा हमला बोला है कांग्रेस की न्याय यात्रा को लेकर और उन्होंने कहा कि कांग्रेस को न्याय यात्रा नहीं बल्कि क्षमा यात्रा निकालनी चाहिए। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय का ये बड़ा बयान। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी मनोज शुक्ला हमारे साथ जुड़ गए। मनोज, न्याय यात्रा अलग अलग जगहों से जो है निकल रही है और कहीं ना कहीं हम देखें तो लोगों का समर्थन भी इसे मिल रहा है, लेकिन अब वहीं अब इस पर सीएम साय ने अपनी प्रतिक्रिया दी है और कांग्रेस पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस को न्याय यात्रा नहीं बल्कि क्षमा यात्रा निकालनी चाहिए।
जी बिल्कुल जूही, आपको बता दूं कि कांग्रेस की यात्रा गिरौदपुरी से सत्ताईस सितंबर से शुरू हुई थी, जो आज दो अक्टूबर को गांधी जयंती के उपलक्ष्य में गांधी मैदान में इसका समापन हो रहा है।
हम्म जी।
ऐसे ही इसी बात लेकर विष्णुदेव साय की सीएम साय की प्रतिक्रिया सामने आई है। उन्होंने कांग्रेस पर तंज कसते हुए कहा कि कांग्रेस को क्षमा याचना निकालनी चाहिए। उसका उन, उनका सीधा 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 कांग्रेस पर वार था और उनका कहना था कि दो हज़ार अठारह में चुनाव, जो विधानसभा के चुनाव हुए थे, कांग्रेस की सरकार बनी थी, तो उस पर कांग्रेस ने अपने जनता से किए कोई वादे पूरे नहीं किए।
हम्म
ये सीएम साय की तरफ से तंज कसा गया कांग्रेस पर। उसी बात को लेकर दो हज़ार तेईस में जनता ने उसे नकार दिया कांग्रेस पार्टी को। जी
लेकिन जब एक तरफ वो ये कह रहे हैं कि जनता ने नकार दिया, तो वहीं कांग्रेस की न्याय यात्रा को जनता का ही समर्थन भी मिल रहा है।
जी जी बिल्कुल जी, देखिए ये सब राजनीतिक बातें होती हैं। कांग्रेस और भाजपा एक दूसरे पर आए दिन कटाक्ष करती रहती हैं किसी न किसी बात को लेकर। और सामने यहाँ पर छत्तीसगढ़ में उपचुनाव होने हैं, नगरीय निकाय का चुनाव होना है, तो ऐसे में दोनों पार्टियां आरोप प्रत्यारोप का दौर एक दूसरे पर इल्जाम लगाने का कार्यक्रम चलता रहेगा चुनाव तक।
हम्म
जी
लेकिन कांग्रेस की न्याय यात्रा की हम बात करें, कितना प्रभावी होगा, क्योंकि जिस तरीके से न्याय यात्रा निकाली गई है, लोगों का समर्थन मिल रहा है, जो छात्र हैं वो भी अपनी मांग सरकार के समक्ष रख रहे हैं। हालांकि बीजेपी जरूर हमलावर है, लेकिन जो न्याय यात्रा को जनता का समर्थन फिलहाल मिल रहा है, इसका चुनाव पर कितना असर देखने को मिल सकता है?
जी, आपको बता दूं कि कांग्रेस पार्टी लगातार एक सौ पच्चीस किलोमीटर की यात्रा तय करके आज उसका समापन समारोह मना रही है गांधी मैदान में।
हम्म
और तो निश्चित रूप से कहीं न कहीं जनता के बीच में इतनी लंबी एक सौ पच्चीस किलोमीटर की यात्रा की है कांग्रेस पार्टी और लगातार अपनी यात्रा के दौरान भाजपा सरकार पर निशाना साधने का काम करती जा रही है। और कानून व्यवस्था को लेकर मेन मुद्दा जो है न्याय यात्रा का कानून व्यवस्था था, बलौदा बाजार हिंसा और कवर्धा कांड को लेकर इसको जोर शोर से कांग्रेस पार्टी उठाती आ रही है। तो इन सब बातों को लेकर न्याय यात्रा को कहीं कांग्रेस जो है इसका फायदा कुछ न कुछ आने वाले चुनाव में मिल रहा।
बिल्कुल, न्याय यात्रा जो है आ, सरकार और राज्य में जो कानून व्यवस्था है उसको लेकर, उस लचर हालात को लेकर कांग्रेस के मुताबिक अगर हम माने तो लचर कानून व्यवस्था को लेकर जो है उसके खिलाफ ही निकाली जा रही, लेकिन इसका आगे क्या असर, कितना असर देखने को मिलेगा?
निश्चित रूप से जूही कहीं न कहीं कांग्रेस को आने वाले चुनाव में अभी उपचुनाव होना है। यहाँ पर विधानसभा के जो दक्षिण विधानसभा में बृजमोहन अग्रवाल जी की सीट खाली हुई है, उस पर चुनाव होना है, नगरीय निकाय चुनाव होना है।
हम्म
और कांग्रेस की जो यात्रा थी वो एक सौ पच्चीस किलोमीटर गिरौदपुरी से लेकर राजधानी रायपुर तक आई है, तो निश्चित रूप से कहीं न कहीं इसका कुछ फायदा कांग्रेस को आने वाले चुनाव में मिलेगा। जी।
बिल्कुल मनोज, बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी साझा करने के लिए। बढ़ते हैं आगे। मंत्री केदार कश्यप ने नवा रायपुर स्थित महानदी भवन में जल संसाधन विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ विभागीय कार्यों की समीक्षा की। इस दौरान अधिकारियों के कामकाज को लेकर मंत्री केदार कश्यप नाराज हो गए। उन्होंने अधिकारियों को सख्त निर्देश देते हुए कहा कि राजकीय स्वीकृति मिलते ही सौ दिनों के भीतर टेंडर लग जाना चाहिए। इसमें किसी भी तरह की लेट लतीफी और लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। टेंडर प्रक्रिया में देर होने पर जिम्मेदारों को पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। और एक बार फिर से मनोज शुक्ला का रुख कर लेते हैं। मनोज हमारे साथ लगातार बने हुए। मनोज, जिस तरीके से हम देखें यहाँ मंत्री केदार कश्यप ने आ, सख्ती दिखाई है और वहीं जल संसाधन विभाग के कार्यों की समीक्षा आ, भी की है, क्या कुछ आ, जानकारी निकल के सामने आ रही है?
बता दूं कि जल संसाधन विभाग की समीक्षा बैठक जो है केंद्रीय केदार कश्यप मंत्री हैं यहाँ के छत्तीसगढ़ के, उनके द्वारा लिया जा रहा था बैठक और बैठक में वो अधिकारियों पर साफ उनका जो देखने का रुख मिला वो स्पष्ट था कि अधिकारियों से वो काफी नाराज हैं। सारी बातें इसको कहा, कहा जा सकता है कि जो कार्य हो रहे हैं वो कार्य उनके गुणवत्तापूर्वक न होकर इस तरह की बातें जो निकल कर सामने आई है कि गुणवत्तापूर्वक न होकर जो है टेंडरों में देरी होना, तमाम इन सब बातों को लेकर मंत्री केदार कश्यप ने नाराजगी व्यक्त की है और साफ फटकार भी लगाई है अधिकारियों की कि समय सीमा के अंदर जो है कार्य सब पूरे हो जाएं। इसी सब बात को लेकर मंत्री केदार कश्यप जो है कड़ी फटकार जो है अधिकारियों को लगाई।
लेकिन वो यहाँ सख्त निर्देश देते हुए ये कह रहे हैं कि सौ दिनों के भीतर जो है टेंडर लग जाना चाहिए, लेकिन अगर आगे इस तरह से जो अधिकारी सक्रिय नहीं रहते हैं तो क्या कार्रवाई किए जाएंगे, क्योंकि अभी भी लापरवाही जो सामने आई है उसको लेकर ही उन्होंने नाराजगी दिखाई, लेकिन आगे क्या गारंटी है कि इन चीजों में सुधार देखा जा सकता है?
जी आपको बता दूं कि विष्णुदेव साय सरकार जब से छत्तीसगढ़ में बनी है, बीजेपी की सरकार, तब से लगातार अधिकारियों पर कार्रवाई होते हुए भी देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में अधिकारियों को जो दिशा निर्देश जारी किया जा रहा है शासन प्रशासन से, उसका क्रियान्वयन सही समय पर नहीं हो रहा है तो उसको अधिकारियों को भुगतना भी पड़ रहा है। तो ऐसे में जिस हिसाब से कल केदार कश्यप जी ने ये समीक्षा बैठक की, की जल संसाधन विभाग की, उसमें जो अधिकारियों के को फटकार लगाई और नाराजगी व्यक्त की, अगर उन्होंने सौ दिन का समय सीमा भी दिया है, अगर सौ दिन के अंदर जो है कार्य नहीं, टेंडर नहीं हो पाए तो निश्चित रूप से कहीं न कहीं अधिकारियों को कड़ी कार्रवाई का सामना करना पड़ सकता है। जिस हिसाब से जो है केदार कश्यप मंत्री जी का रुख देखने को मिला है। जी
बिल्कुल, अगर हम बात करें कार्यों की, विभाग के कार्यों की, तो और इस इसको लेकर क्या कुछ इस दौरान बातचीत किए गए हैं?
कुछ जगहों पे नए जो है कार्यालय कुनकुरी में जो है जल संसाधन विभाग के कार्यालय खुलने हैं, वहां पर उसके उसी बात को लेकर ज्यादा नाराजगी देखने को मिली कि अभी तक कार्य जो है शुरू नहीं हो पाया, जिसके लिए टेंडर जारी नहीं हो पाया। इसी बात को लेकर केदार कश्यप मंत्री नाराज दिखे अधिकारियों से। तो उन्होंने कड़ी फटकार लगाते हुए अधिकारियों को सख्त निर्देश दिया कि सौ दिन के अंदर इसकी कार्रवाई पूर्ण कर ली जाए।
जी
जी।
बिल्कुल मनोज, बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी साझा करने के लिए। और वहीं रायपुर से खबर सामने आ रही, छत्तीसगढ़ भाजपा का एक और पोस्टर वीडियो जारी, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर किया जारी। भाजपा ने भूपेश बघेल को बताया कांग्रेसी भस्मासुर, तो ये जानकारी सामने आ रही है और बीजेपी ने भूपेश बघेल को कांग्रेसी भस्मासुर बताया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्टर जारी किया है बीजेपी की ओर से। छत्तीसगढ़ बीजेपी की ओर से एक और पोस्टर वीडियो जारी कर कांग्रेस पर निशाना साधा और पूर्व सीएम भूपेश बघेल पर निशाना साधते हुए उन्हें कांग्रेसी भस्मासुर बताया है।
तो बीजेपी की ओर से ये कांग्रेस पर बड़ा हमला और ये तस्वीरें आप देख सकते हैं। बीजेपी की ओर से, प्रदेश बीजेपी की ओर से, छत्तीसगढ़ बीजेपी की ओर से पोस्टर वीडियो जारी किया गया है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर, जिसमें पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को कांग्रेसी भस्मासुर बताया है। और और वहीं छत्तीसगढ़ में बीजेपी सरकार के पिछले नौ महीने के शासनकाल में लगातार बढ़ते अपराध, लचर कानून व्यवस्था, महिलाओं की असुरक्षा और हिंसक घटनाओं के खिलाफ कांग्रेस की ओर से निकाली गई आज यात्रा की शुरुआत सारा गांव के कस्तूरबा गांधी आश्रम में हुई, जहां राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को नमन कर प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज ने अरुण वोरा सहित अन्य प्रमुख नेताओं के साथ पदयात्रा की शुरुआत की। वहीं कवर्धा के लोहारीडीह हत्याकांड के पीड़ित स्वर्गीय शिवप्रसाद साहू और स्वर्गीय प्रशांत साहू के परिजनों ने इस यात्रा को अपना समर्थन देकर इसे और अधिक मजबूती दी। लगातार इस यात्रा में हिस्सा ले रहे कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अरुण वोरा ने इस मौके पर कहा कि यह समर्थन हमारे हौसले को और बढ़ाता है। यह लड़ाई सिर्फ एक व्यक्ति या परिवार की नहीं है, बल्कि पूरे छत्तीसगढ़ की है। जब तक हम नहीं रुकेंगे तब तक हर पीड़ित को न्याय नहीं मिल जाता। और बालोद जिला में जल्दी पकने वाले धान की बालियां निकलकर तैयार है। ऐसे में किसानों को वैज्ञानिकों की सलाह लेना जरूरी हो गया है। भारत देश में ज्यादातर किसान हैं और फसल उत्पादन करना ही उनका मुख्य काम है। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा कहा जाता है, क्योंकि यहाँ धान की फसल अधिक मात्रा में खेती की जाती है। बालोद जिले के कृषि वैज्ञानिकों ने किसान भाइयों को कई तरह की सलाह भी दी है। वैज्ञानिक दीपशिखा मनु चंद्राकर ने कहा कि धान की फसल में खरपतवारों की समस्या आम है। खरपतवार धान के साथ प्राकृतिक संसाधनों के लिए प्रतियोगिता करते हैं और उपज कम देते हैं। खरपतवारों की वजह से भूमि की नमी भी कम हो जाती है।
सबसे ज्यादा जो समस्या आती है अभी के डेट में जो आ रही है, एक तो तना छेदक, जब शुरुआत से ही पौधे छोटे रहते हैं तभी से तना छेदक की समस्या आती है और वो बढ़ते तक आती है, बालियां निकलते तक समस्या रहते हैं तने तना छेदक की। और अभी माहू की भी समस्या काफी आती है, तो माहू के लिए हम दवाइयों का स्प्रे करते हैं। अभी कुछ सालों से खेतों में माइट की समस्या काफी आने लगी है, जिसको मकड़ी कहते हैं किसान, तो जिसमें जो धान है उसकी जो बालियों के पूरे रस चूस कर धान की बालियों का जो क्वालिटी है वो पूरा खराब हो जाता है। उसमें अच्छे से दूध नहीं भराता बोलते हैं जिसको नॉर्मल भाषा में, और लाल लाल पड़ने लगते हैं। तो अगर माइट की समस्या दिख रही है तो उसमें हम स्पायरो मेसिफेन करके एक दवा आती है, उसको हम तकरीबन एक सौ बीस एम एल एक एकड़ में हम स्प्रे कर सकते हैं, या फिर हम डाइकोफॉल करके दवा आती है, तो डाइकोफॉल का पांच एम एल प्रति लीटर पानी इसमें मिला के हम स्प्रे कर सकते हैं।
जैसे फसल लगभग एक माह का हो जाता है, उसके बाद इसका सुरक्ष सुरक्षित रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और साथ में उस समय भी हमको दवाई का उपयोग करना पड़ता है। और मान लो हम शुरू से दवाई का उपयोग नहीं करेंगे तो किसान सही उत्पादन नहीं ले पाएगा। इसलिए शुरू से जैसे कि तना छेदक, जिसको इंग्लिश में स्टम बोरर है, वो होता है। अभी फंगीसाइड रहता है, जिसमें फंगीसाइड में क्या है कि वो तना में बैठकर तना को काट देता है, जिससे पूरा ऊपर का भाग सूख जाता है। और ऐसी एक लाल कीड़ा होता है जो जड़ में होता है, उसके लिए उसके रोकथाम के लिए अपन दवाई ना डालें तो पूरा पौधा का ग्रोथ रुक जाता है।
और वहीं राजधानी पुलिस ने नशे के नशे के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने दिल्ली में जाल बिछाया और ग्राहक बनकर एक सौ चौबीस ग्राम एम डी एम ए ड्रग्स के साथ तीन आरोपियों को धर दबोचा है। ड्रग्स जब आ, की जब्त हुई ड्रग्स की कीमत पच्चीस लाख रुपए बताई जा रही है। बता दें कि पूर्व में गिरफ्तार ड्रग्स पैडलर से मिले इनपुट में से एक नाइजीरियन समेत तीन पैडलर को गिरफ्तार किया गया है। ड्रग नेक्सस के आठ आरोपियों को अब तक पुलिस जेल भेज चुकी है। एस एस पी रायपुर डॉक्टर संतोष सिंह ने पूरे मामले का खुलासा किया। बढ़ते हैं आगे। राजधानी रायपुर में पुलिस ने नशीले मादक पदार्थ गांजे की तस्करी करते हुए चार अंतर्राज्यीय तस्करों को गिरफ्तार किया है और इन तस्करों की तस्करी का स्टाइल देखकर पुलिस भी हैरान रह गई, क्योंकि यह तस्कर साउथ फिल्म इंडस्ट्री के सुपरस्टार अल्लू अर्जुन की मशहूर फिल्म पुष्पा की तर्ज पर गांजा तस्करी को अंजाम दे रहे थे। दरअसल इन शातिरों ने कार में एक सीट के नीचे लोहे के एक चैम्बर में करीब चालीस किलो गांजा छुपाकर रखा, जिसकी कीमत लाखों में है। वैन के नीचे बनाए गए चैम्बर का वीडियो भी सामने आया। मामला थाना पुरानी बस्ती क्षेत्र का बताया जा रहा है। और रायपुर में चाकूबाजी की घटनाएं थमने का नाम नहीं ले रही है। एक के बाद एक फिर से दुकान में घुसकर युवक पर चाकू जो है हमला किया गया है और इस घटना का वीडियो अब सामने आया है। कटोरा तालाब स्थित जियो मार्ट में युवक पर मिर्ची पाउडर डालकर धारदार हथियार से हमला करने का सी सी टी वी फुटेज सामने आया, जिसके बाद आरोपी युवक को पुलिस ने हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू कर दी है। चाकूबाजी के सामने आए इस वीडियो में देखा जा सकता है कि एक युवक गेट खोलकर अंदर घुसता है और अपने पास रखे चाकू को निकालता है। बिना कुछ बोले वहीं पर बैठे युवक पर ताबड़तोड़ हमला कर देता है और इसके पहले कि कोई कुछ समझ पाता, युवक चाकू से दनादन वार करके वहां से फरार हो जाता है। वहीं वीडियो के हाथ लगने के बाद पुलिस आरोपी की तलाश करके उसे हिरासत में ले चुकी है और पूछताछ कर रही है। बढ़ते आगे, दुर्ग जिले में रसमड़ा हाईवे के पास एक बड़ा हादसा होते होते टल गया, जब रसमड़ा औद्योगिक क्षेत्र की ओर जा रहे राजस्थान पासिंग ट्रक का टायर अचानक ब्लास्ट हो गया, जिससे ट्रक में आग लग गई। घटना की सूचना मिलते ही आसपास के लोगों ने तुरंत अग्निशमन कार्यालय दुर्ग को सूचित किया। घटना की सूचना पर अग्निशमन और आपदा प्रबंधन की टीम मौके पर पहुंची और बड़ी सावधानी से आग पर काबू पाया। फायर ब्रिगेड की टीम ने एक गाड़ी पानी से ट्रक में लगी आग को बुझाई। राहत की बात यह रही कि घटना के समय ट्रक चालक और हेल्पर ने समय रहते ट्रक से बाहर निकलकर अपनी जान बचा ली और इस घटना में किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है, लेकिन ट्रक को काफी नुकसान पहुंचा है।
तहसीलदार महोदय जी को हम लोग नवीन कॉलेज नवीन कॉलेज के लिए हम लोग खोलने के लिए अपन ज्ञापन दिया गया था, जिसके लिए तहसीलदार महोदय जी द्वारा कोई प्रतिक्रिया नहीं किया गया। अब जिसके चलते हम लोग सदस्यता अभियान कर रहे हैं और इसका जो मिनिमम लक्ष्य है पंद्रह पंद्रह सौ से दो हज़ार का इसका लक्ष्य है। और अभी हम नगर भ्रमण कर रहे हैं, जितने भी व्यापारीगण हैं और जितने भी गांव के वासी हैं जी, सभी वर्ग से समर्थन कर रहे हैं।
सभी वर्ग से समर्थन मांग,
अब यदि हमारी मांगे पूरी नहीं होती है तो हम सभी अनशन में अनशन धरना प्रदर्शन के लिए बैठने के लिए भी तैयार हैं और आगे चल के हम ये जो ज्ञापन को कलेक्टर महोदय तक भी आगे जाके देने की कोशिश में अभी लगे हुए।
निर्माण के लिए हस्ताक्षर अभियान शुरू किए हैं। एक महीने पूर्व हम लोग तहसीलदार को ज्ञापन सौंप चुके थे, जिस पर अभी तक कोई भी प्रतिक्रिया नहीं मिली है, जिसके कारण हमें हस्ताक्षर अभियान शुरू करना पड़ा है। और हम अभी तक हस्ताक्षर अभियान के तहत बहुत से लोगों को अपने जी जी कॉलेज खोलने के लिए ही समर्थन मांग रहे हैं।
तो कॉलेज खोलने के लिए समर्थन मांग,
और ये बीस साल पहले से ये ऐसा चलते आ रहा है कॉलेज की मांग को लेकर, लेकिन अभी तक सरकार की आंखें बंद है और हमारे गांव तरफ जी जी।
कोई ध्यान नहीं दे रहा।
बढ़ते आगे, गरियाबंद के अमली पदर में हायर सेकेंडरी पढ़कर निकल चुके छात्र कॉलेज की मांग के लिए गांधीगिरी का रास्ता अपनाया हुआ है। बीते एक सप्ताह से छात्रों का एक समूह गांधी के आ, कॉलेज गाकर कॉलेज की मांग के लिए समर्थन में जुट, जुटे हैं और छात्रों की टोली ने हस्ताक्षर अभियान चलाकर अब तक आठ सौ से ज्यादा छात्रों और जनप्रतिनिधियों का समर्थन जुटा लिया है। एक हजार होते ही छात्र कलेक्ट्रेट पहुंचकर पहले तो अमली पदर में कॉलेज खोलने की अपनी मांग रखेंगे, फिर उसे पूरा होने तक धरना प्रदर्शन और आमरण अनशन जैसे रास्ता अपनाने की बात कह रहे हैं।
नहीं होती है तो हम सभी अनशन।
बिल्कुल बहुत अच्छा पहल कर रहे हैं वो लोग, बच्चे लोग, और हमारा हंड्रेड परसेंट पूरे हम मेरा ही क्या पूरा गांव का समर्थन रहेगा, आसपास एरिया का भी समर्थन होगा। है। हाँ, यहाँ से कम से कम यहाँ से लास्ट इधर आप देख लोगे खरी पथरा, डूमा घाट, उनको गोहरा पथरा जाना पड़ता है, जो कि उनको सहूलियत होगा सेंटर में अमलीपदर। बहुत समय से दुर्भाग्यवश नहीं बन पाया और आशा रखते हैं कि अब गवर्नमेंट सुने और इन बच्चों को बात माने।
और बलौदाबाजार जिले के ग्यारह मजदूर कर्नाटक में गन्ना कटाई के लिए एक स्थानीय परिचय के माध्यम से गए थे, जहां गन्ना कटाई के बाद इन मजदूरों को मालिक ने पैसा नहीं दिया, न खाते की व्यवस्था की और न खाने की व्यवस्था की और न ही रहने की व्यवस्था। इन लोगों ने अपना वीडियो बनाकर जिला प्रशासन को छुड़वाने की गुहार लगाई। कलेक्टर ने तत्काल कर्नाटक के प्रशासनिक अधिकारियों से मदद मांगकर जिले के बंधक मजदूर को छुड़वाने के लिए पहल की। जिला प्रशासन की ओर से श्रम विभाग के अधिकारी कर्नाटक गए और कर्नाटक के जिले के मंडिया ग्राम कोप्पल्लू में बंधक बनाकर रखे गए मजदूरों को छुड़ाया। सभी मजदूर सकुशल बलौदा बाजार पहुंचे। ये मजदूर कलेक्टर दीपक सोनी एवं एस पी विजय अग्रवाल से मिलकर उन्हें धन्यवाद दिया। कलेक्टर दीपक सोनी ने इन सभी मजदूरों को कहा कि स्थानीय स्तर पर रोजगार बहुत है, आप लोग स्थानीय स्तर पर काम करें, ऐसे कहीं भी अनजान जगह में ना जाए जिससे आपको इतनी तकलीफ उठानी पड़े। और छत्तीसगढ़ कौशल्या भूमि में फिलहाल के लिए बस इतना ही। खबरों के लिए बने रहिए Indiavoice के साथ।